जय मसीह। और आज की सुबह के लिए पहला तीमुथियुस तीन सोलह और इस प्रकार से इस पंक्ति में लिखा है, और इसमें संदेह नहीं कि भक्ति का भेद गंभीर है, अर्थात वो जो शरीर में प्रकट हुआ, आत्मा में धर्मी ठहरा, स्वर्गदूतों की दिखाई गई, <clears throat> अन्य जातियों में उसका प्रचार हुआ, जगत में उस पर विश्वास किया गया और महिमा में ऊपर उठाया गया। मैं तो इस वर्ड्स के ऊपर सोच रहा हूँ, भक्ति का भेद गंभीर है। क्या मतलब है इसका, भक्ति का भेद गंभीर है? नो? आम, <clears throat> हमारे जीवन में हर हर चीज़ हम नहीं समझ सकते, कोई चीज़ें भेद हैं, लेकिन ये भक्ति के भेद है। ये हमारे भेद नहीं है, ये संसार के भेद नहीं है, ये परमेश्वर के भेद है। कई बार हमारे जीवन में हमें सवालों के जवाब चाहिए, हर चीज़ का जवाब चाहिए, कैसे चीज़ चलती है, क्या है, लेकिन परमेश्वर कह रहा है कुछ चीज़ें भक्ति की भेद हैं और इस भेद को, इस भक्ति के भेद को अब इसका आनंद उठाओ। हर चीज़ सोच के समझ के ढूंढने की ज़रूरत नहीं है ना। किसान है, उसके हाथ में बीज है, वो बीज को बोता है। अब बीज में क्या जीवन है, धरती पर क्या जीवन है, पता नहीं उसे, लेकिन वो फिर भी बीज बोता है और वहां से निकलता है जीवन, एक आत्मिक जीवन। उस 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 बीज में जान है। वैज्ञानिकों ने अलग अलग बीज बनाने की कोशिश की और दोनों बीज को साथ में दबाया ज़मीन में, उनको दफनाया। जो बीज <coughs> परमेश्वर ने बनाया है उसमें से जान निकली, दूसरा बीज सड़ने लगा। ये हमारे विश्वास के बारे में, जब तक हम परमेश्वर पर भरोसा कर रहे हैं वहां पे जान है। भक्ति का भेद है ये। हमारे पास सारे सवालों के जवाब नहीं, लेकिन भक्ति का भेद है हमारे पास। हम हम नहीं जानते कि मरी हुई चीज़ों में से ज़िंदगी कैसे आती है, बट परमेश्वर उन कामों को करता है। एक समय था जब हमें परमेश्वर को ज़रूरत नहीं थी, हम परमेश्वर को चाहते नहीं थे। आज यीशु को जानने के बाद उसके बिना हम जी नहीं सकते। ये भक्ति का भेद है। ये कैसे हुआ? चीज़ें हम समझ नहीं सकते, लेकिन जब परमेश्वर को उस चित्र में डालते हैं, जब यीशु को उस चित्र में डालते हैं परिस्थिति के, जीवन के, तो बात समझ में आती है। और चाहे सब कुछ समझ में ना आए, लेकिन ये भक्ति का भेद है कि हम सब नहीं समझ पाएंगे, लेकिन जान है, जीवन है। यानी <clears throat> मेरी इच्छा परमेश्वर के लिए कैसे बढ़े, मेरा विश्वास कैसे बढ़े? जब वो बीज परमेश्वर की भक्ति के भेद का बीज मेरे जीवन में है तो वो फल लाएगा, वो फल लेके आएगा न? इस तरीके से तो विश्वास चलता है। अनदेखी बातों का प्रमाण है। इसी तरीके से परमेश्वर का कार्य बढ़ता है, अनदेखी बातों का है। You know, कौन जान डाल सकता है मरी हुई चीज में? परमेश्वर। कौन जान डाल सकता है हमारे आत्मिक मरे हुए जीवन में? परमेश्वर। अंधकार में जी रहे थे, अब उजियाले में है। क्यों? ये भक्ति का भेद है।
कई सारी चीज़ें हम अपने जीवन में परिस्थितियों से गुजरते हैं, लेकिन हमारे जीवन में आनंद है। हमें निराश होना चाहिए, लेकिन हम आनंदित हैं, हम प्रोत्साहित हैं। क्यों? ये भक्ति का भेद है। परमेश्वर ये सब काम करता है। हम सारी समझ हमें नहीं है, लेकिन परमेश्वर को चित्र में डालना ज़रूरी है। You know संसार में जो भी हमें आत्मिक जवाब चाहिए, उनके नतीजे जो हैं वो आत्मिक हैं। हमारे जवाब आत्मिक हैं। जीवन के सवालों के जवाब आत्मिक हैं, स्वाभाविक नहीं। और प्रॉब्लम ये हो जाता है, विश्वासी भी स्वाभाविक जवाब, सांसारिक जवाब ढूँढने की कोशिश में लगे रहते हैं। मरकुस चार और मरकुस पाँच में चार अद्भुत चमत्कार हैं। तूफ़ान का थम जाना, एक मनुष्य से छह हज़ार दुष्ट आत्माएँ निकालना, बारह साल से लहू बहते हुए स्त्री उसको चंगाई पाना और मरी हुई लड़की ज़िंदा हो जाती। अगर आपसे ये सवाल पूछें कि कौन सा इसमें से सबसे ज़्यादा कठिन था, प्रॉब्लम ये है उसके आंसर की। <laughs> चारों। मे भी आप सोच रहे हो नहीं ये नहीं वो नहीं है। कौन कौन कर सकता है तूफ़ान को थमा सकता है? कौन कौन तूफ़ान को थमा सकता है? कौन छह हज़ार दुष्ट आत्मा, छह हज़ार दुष्ट आत्मा एक व्यक्ति से निकाल सकता है? कौन है जो बारह साल के लहू बहते हुए को रोक सकता है? कौन है जो मरे हुए को जीवन दे सकता है? यीशु, यीशु। ये भक्ति का भेद है, हम नहीं जानते इन बातों को। ये गंभीर है, उस पर लिखा है इस वक्त में कि इसमें संदेह नहीं है कि भक्ति का भेद गंभीर है, <clears throat> रियल है। You know, हाँ परमेश्वर का सामर्थ्य है, हाँ परमेश्वर, लेकिन हम उसके प्रेम पर ध्यान दे रहे हैं, हम उसके अनुग्रह पर ध्यान दे रहे हैं। हाँ उसके पास सामर्थ्य है, लेकिन हमारे, हम जानते हैं कि वो प्रेम भी करता है, हम जानते हैं वो अनुग्रह भी देता है, हम जानते हैं वो करुणा भी देता है। ये हमारे मन की बातें हैं। पहले हमारे पास परमेश्वर के लिए समय नहीं था, अब हमारे पास समय है। पहले हमारे पास विश्वास के लिए समय नहीं था, अब हमारे पास है। हम कितना कार्य कर रहे हैं उस पर निर्भर नहीं है, हम कितना भरोसा कर रहे हैं उस पर ज्यादा हमारा जीवन निर्भर है। लेकिन संसार तो कार्य देखता है, हाँ, लेकिन परमेश्वर भरोसा देख रहा है, विश्वास देख रहा है। ये भेद है और ये गंभीर है और ये सच है। हम सब जीवन में परिस्थितियों का सामना करेंगे। अब्राहम कर रहा है, लेकिन अब्राहम कोशिश नहीं कर रहा कि इस परिस्थिति से निकलूं कैसे। वो परमेश्वर को जान रहा है, वो परमेश्वर पर भरोसा कर रहा है। इस भक्ति का भेद हमारी मदद करता है। वह जानते हैं किस चीज के लिए <clears throat> कि परेशानियाँ चलती हैं, लेकिन उसके बीच में हमारे पास आनंद है। परेशानियाँ चल रही हैं, लेकिन उसके बीच में हम निराश नहीं हैं, हम प्रोत्साहित हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है, हम बहुत अच्छे गणित करने वाले हो जाते हैं जब परमेश्वर के साथ कठिनाई, परेशानियाँ, परिस्थितियाँ, you know, जिंदगी में तूफान जब आते हैं तो हम इनको इतना क्यों दिया, इतना समय से कहा था, इतना कम क्यों, ये हम मोल भाव मैथमेटिक्स करते हैं परमेश्वर से, और परमेश्वर कह रहा है भरोसा करो, सब चीज जानने की जरूरत नहीं है, ये तुम्हारे जीवन में इस भक्ति का भेद है, इस भेद को, इसमें आनंद उठाओ। सब चीज के जवाब की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं हूं तुम्हारे साथ। <clears throat> सब चीज जानने की जरूरत नहीं है, लेकिन जीवन मैंने तुम्हें दिया है। परिश्रम आएंगे, कठिनाइयां होंगी, लेकिन सब कुछ समझने की कोशिश मत करो, मेरे मुझे जानने की कोशिश करो। और यही है, कठिनाइयों में, परेशानियों में हम उनको सुलझाने के बारे में नहीं सोच रहे हैं, हम सोच रहे हैं इसमें परमेश्वर का है, मुझे परमेश्वर के संग इस समय में संगति करनी है। और वही हमें उस तब ये भेद जो है आस्ते आस्ते खुलने लगते हैं और उसको हम जानने लगते हैं। You know, <clears throat> परेशानी आए तो मैं ये नहीं कहता धन्यवाद परमेश्वर तूने मुझे इतना सारा परेशानी दी, नहीं, मैं परमेश्वर के संग आनंद मनाना सीखता हूँ, मैं उसको खोज करता हूँ, मैं उसको जानता हूँ। हर जान जाइए, हर परीक्षा जो जीवन में आती है वो तुम्हारे विश्वास को बढ़ाने के लिए, आपके और मेरे विश्वास को बढ़ाने के लिए। और उस समय में आप परमेश्वर के मकसद को समझोगे, एक नया प्रकाशन मिलेगा परमेश्वर के स्वभाव का और आपके जीवन के लिए। भक्ति का भेद गंभीर है, इसमें परमेश्वर को जानो, आनंद मनाओ और आगे बढ़ते रहो। आमीन।